लास्ट लास्ट येस तो आपको लास्ट दिया होई और एस दिया होई 144 लेकिन यहां पे यह भी तो दिया होई दिया होई तोटल 9 तम्स तो इसमें कुछ बचा बिटे अगर यह तो सारा ही फत्रम हो गया अपने आप में अगर आप से कह रहा है लास्ट रम है 28 और एस है 144 और टम्स है 9 और आप से कह रहा है ए निकालो क्या इन चारों में कोई फॉर्मूला है यह तो फिर बिटे कुष्टन ही कहां था है यह तो कुष्टन था ही नहीं कुछ बिटे आपके पास आजाएगा एस 9 एक्शुली 9 by 2 1st sum plus last sum 1st sum plus last sum तो s9 की value रखो sum कितना दिया है 9 by 2 1st sum मालूम नहीं है last sum कितना दिया है तो 9 से अगर आप cancel करोगे शायद 16 होता है 16 आ जाएगा ना और 16 टू जा कितना आएगा 32 माइनस 28 आएगा तो A की value कितनी आएगी इसमें तो direct bit value आ रही थी इसमें कहां जुश्च करना है किसी को कोई और part पूछना है सिर्पार्ट पर से बता दी ज़ये सेहन तो ने किया ही नहीं किया किसले कि पार्ट तुमने कोई शैयेरे किसले से उतंतकर लीTON यह सब्सक्राइब describe तैना मतलग होता है आपने ट्राइं किया है ऐसा नहीं होता कि आपने ट्राइए किया और एकदम से सौल हो गया है तो पूछा करो आपको करने निया काम नी चलेगा 62, चीक है जी और S N दियावा है 210, तो ये भी इजी था, आप से कह रहा है N निकालो, बताओ बई, क्या इन चारो में कोई फॉर्मूला है, अब इन चारो में क्या फॉर्मूला है हमारे पास, Yes Sir, क्या बिटे, बोलो शाबश, Sir, S N is equal to A plus N, A plus N, Yes, N का मतलब होता है last term, तो बिटे सारा तो दिया हुआ है 210 गीवन है S N, N बिटे मालूम नहीं है, First term दिया हुआ है 8, और last term दिया हुआ 62, तो 62 plus 8 कितना होगा, 70, 70 से 210 कितने टाइम जाएगा, 3, 8, 3 ताइम, और 32 कितना हो जाएगा, 6, तो N कितना आ गया, N 6 आ गया ना बिटे, Yes, अब अगर बिटे, N 6 आ गया तो अब आपको D निकालना है, Yes, कोई बच्चा मुझे बताएगा, D कौनसे फॉर्मूले में आता है, द्धाट में तो या तो थोड़ा नभार रहेगा, D क्वाले के न आता है, अब जो आप से पास बेलास्टम आया, उसकी पोजिशन पता चल गई या नहीं चल गई, सबचे बताओ, जो आपसे यह कह रहा था, शफी बिटे, म्यूट कर लिजे गर आपकी पीछे साफ आगा, जब आप बोलना चाहें, बोल दिए, अगर आपको एने तरम कह रहा है बिटे, तो एन तो हमारा 6 है, सबचे ध्यान से देखो, तो इसका मतलब एने तरम हमारा 6 है, 62, लेकिन 6 sum का फॉर्मूला क्या होता है, बिटे, A plus 5D, A plus 5D, A plus 5D होगा ना, बिटे, A six, yes sir, yes sir, yes sir, बताओ, A हमारा कितना है, बिटे, 8, 8, और 5D, D इतना है, पता नहीं है, और value कितनी है, 62, yes sir, no, yes sir, बेटे, 8 को माइनस करो, दर ले जागी, 62 माइनस 8, 54, 54, दिवाइद भाइद भाइद भाइव कर दो, यही आंसर है, बिटे, सब बचे बताएए, समझ में आ गया, yes sir, for your part, बिटे, यह, हमारे पास जो दिया हुआ है, वो A12 दिया हुआ, A12 होता है, A plus 11D, पहले मैं यही लिख दे रहा हूँ, और A12 की वैल्यू दिया है, 37, A12 की वैल्यू गिवन है, 37, ठीक है, और D हमें दिया है, 3, तो D की वैल्यू भी रख दो, A plus 11 into 3 is equals to 37, तो 11, 3 जा, 37 minus 33 कितना होगा, 4, A is equals to 4, yes, A is equals to 4, अब बिटे, हमारे पास A4 आ गया, चीक है, और A12 हमें पहले से दिया हुआ है, A12, A हमारे पास आ चुका है, आप से कह रहा है, S12 निकालो, सब बच्चे जाद ध्यान से, S12, तो क्या हमारे पास number of terms आ गये, कितने terms हमें add करने है, नहीं add करने है, क्यों, 12 क्या है यहाँ पे, 12 क्या है यहाँ पे, S12, तो S12 का मतलब क्या होगा, S12 हो जाएगा 12 by 2, है ना, और क्या मैं इसको ऐसे लिख दूँ, first term plus 12 term, yes or no, yes and term हो जाएगा, हाँ बच्चे, जब आपसे S12 कह रहा है, तो 12 term हमारी last term हो अब आप खुछ सोचो, A भी हमें दे दिया, और A 12 भी हमें दे दिया, और A 12 भी हमें दे दिया, और number of terms भी पता चल गए, तो रख दो बटे, value, तो यह हो जाएगा 12 by 2, A हो जाएगा 4 बटे, और A 12 हो जाएगा 37, ठीके बटे, तो 2 से 6 हो जाएगा यह, और 37 plus 4, 41, 37 to 41, 246, 246, सब बच्चे देखिए, आ गया, यह, अपने अदर कोश्चन में, हमारे पास क्या है, यह एक्स्ट्रा कोश्चन, जो मैंने आपको असाइमेंट दिया है, उसमें यह बहुत सारे कोश्चन से हैं, और आप पढ़ेंगे, जो A.P की, स्टेडी पॉइंट की मैं Some of First Four Consecutive Terms Four consecutive Consecutive Terms और शायद यह उसमें भी आया है 2018 के Board Paper में भी आया है, यह कुछन 20 CBST 2020 में है 2020 Sum of First Four Consecutive Term CBST 2020 के Sample Paper में वागा बोड पेपर नहीं एगा फर्स्ट फूर कॉंसे की टर्म टर्म इस कितना है वेटे सम कितना दिया हुआ है सर्सम हमें दिया हुआ है 32 32 और आप से कह रहा है रेशो ओफ प्रोडक्ट रेशो फिर्स्ट एंड लास्ट तर्म रेशो प्रोडक्ट उफ फर्स एंड लास्ट तो में a1 इंटो a4 कह रहा हुआ हूआ है तो middle terms a3 and a2 यस सर्ट फिर्स आप डिया है रेशो 7 ratio 15 7 ratio 15 find the terms number find the numbers find a5 यह रहा है ना जी सर्ट find a5 यह find numbers फिर्क है यह मारी प्रास कुस्टिट्टन Sum of first 4 consecutive term is 32, ratio of product this, यह बस, तो पहले तो हम सीधा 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 सा हम इसको करें, तो हम यह मान लेते हैं कि हमारे पास first 4 terms है A1, A2, A3, A4, सब बच्चे पहले तो ऐसे इसको समझ लिज़े रख ली, कि है क्या question बाद में इसको attempt करें, तो हमें एक पार्ट तो यह दिया हुआ है, A1 प्लस A2 प्लस A3 प्लस A4 is equal to 32, that is my first equation, और दूसरा हम से कह रहा है कि first and last term का product, मतलब A1 इंटो A4 और middle term का product A2 इंटो A3, इनका रेशो दिया हुआ है बच्चे 7 इस्टो 50, तो दो equation बनेंगी बच्चे उनको solve कर दीज़े, सिर्फ इतनी सी बात, आ गया समझ में? देखो जड़ा कैसे बन विए, अब अगर हमारे पास हम यह ले ले लें कि सब बच्चे ध्यान से देखो, A1 को क्या मैं A कै सकता हूँ, A2 को क्या मैं A plus D कै सकता हूँ, A plus 2D, A plus 3D is equal to 32, सब बच्चे बताओ, यह गीवन है हमारे पास, some more first 4 term इंटें, जिसको समझ भेना है, पूछ सकता है, तो A, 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 A कितना हो गया बेटें, 4A, और D और 2D, 3D, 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 6, 6D is equal to 32, यह हमारे पास होगा, तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास आजाएगा, 2 से डिवाइड कर दो, तो 2A plus 3D is equal to 60, यह हमारे पास होगा, ठीक है जी, दूसरा हमारे पास क्या दिया ह होगा, A1, A1 हो जाएगा, A, और A4 हो जाएगा, A plus 3D, ठीक है, और A2 हमारे पास होगा, पिते, A plus D, और A3 हमारे पास होगा, A plus 2D, is equal to 7 by 15, दूसरा हमारे पास यह हो जाएगा, जड़ा multiply करो, A into A क्या होगा, A square plus 3AD, अब यहाँ problem आएगी, कि हमारे पास equation square में आगा, फिर AD होगा, ठीक है जी, यह problem है, A square plus, यह हो जाएगा 2AD, AD plus 2D square, तो आपके पैस क्या हैगा, 15A square, 45AD, 7A square, 21AD, plus 14D square, तो 15-7, 8A square, 45-21, 24AD, and minus 14D square, तो यह दूसरी equation, अब वहाँ से या तो A को replace करिए, या D को replace करिए, अगर हम यहाँ से यह रखें, कि भै, A is equals to 16-3D upon 2, और उसको यहाँ रखें, तो उमारी equation सौल होगी, लेकिन अपने आप में देखो, यह कितना मुश्किल question हो चीटा है, अब ज़रा इसको दुबारा से सीखें सब बचे, अब पहले concept सीखें और फिर इस question को करेंगे, सब बचे ज़रा ध्यान से, जो मैंने आप से कहा है, कि जो मैंने वक्षीट दिये, उसमें यह questions मिलेंगे, होता क्या है, सब बचे फ्लीज ध्यान से देख लेजे, होता क्या है, हमें question देगा, कि sum of three terms in NAP, या आप से कहएगा, sum of five terms in NAP, या आप से कहएगा, sum of seven terms in NAP, सम दिया होगा, लेकिन number of terms जो होगे, वो odd होगे, three, five, seven, अब आप सब बच्चे फ्लीज ध्यान से देख लिजे बटे, सारे बच्चे फ्लीज, यह वो questions हैं, जो exam में मिल जाए, तो उनी पर इस बस मतलब सारा खतम हो जाए chapter, एक question आना था मांक्स का, वो ही ऐसा आगया, मुझसे हुआ नहीं, जबकि मेरा AP बहुत अच्छा हुआ था, तो इस तरह के question 4-5 ही होते हैं, जादे होते नहीं, तो यह आपको आने चाहिए, तो हमें क्या करना है, हम AP में जब terms लेते हैं, तो AP में terms की सिफ एक ही condition है, कि difference same होना चाहिए, difference क्या होना चाहिए? आप यह आवाज आ रही है? जब होना चाहिए, सर्था, अवाज clear नहीं होरी है? आवाज clear नहीं होरी? जी सर्था, यह आवाज तो clear आ हैं चाहिए? यह सर्था, clear है आवाज? प्लीज सर्था, मैं कोशिश करता हूँ, चलो दियान से देखे, हमारे पार difference ही होना चाहिए, तो एक थरीका तो यह होता है बेटे, कि अगर हमने पहला term A ले लिया, तो A plus D कर दिया, फिर A plus 2D कर दिया, तो D का difference है, that's why these are in AP, लेकिन जब AP three terms दिया जाएं, तो हम इस AP को ऐसे consider कर दें, पहला term ले लेते हैं A, और उससे पहला term ले ले लेते हैं A minus D, और उससे next term ले लेते हैं A plus D, क्या हम ऐसे भी AP suppose कर सकते हैं या नहीं, बस सारे बच्चे यह बताओ, यह सर्क कर सकते हैं, हाँ भई सब बच्चे प्लीज, जाग के दिखाएं ज़रा मुझे कौन कौन जाग रहा हैं? 5-10 मिनट क्लास है, बस से आंजे समझ लीज़े, मैं जाग रहा हूं, मैं जाग रहा हूं, यह सर्ट, बस आवाज ही चाहिए मुझे, वीडियो नहीं चाहिए, बस सब बच्चे बताएं, प्लीज, जाग रहें सब बच्चे? यह सर्ट, यह सर्ट, आइए शाबच, तो मैं आप से कह रहा हूं, अगर आपको सम अगर आपको सम थिरी टंग्श आये, वेरी नाइस बते, तो आप संसीडर करेंगे, ए, ए माइनस दी, ए प्लस दी, प्लीज, ध्यान से देखो, अगर मैं आप से कहूं कि मुझे सम 20 दिया हूँ है, तो इसका फाइदा क्या होगा? कि बई, इन तीनों का सम मुझे 20 दिया हूँ है, तो होगा क्या बेटे, जैसे ही वैल्यू रखोगे, वैसे D कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास क्या आजाएगा? A आजाएगा, एक वैरियाबल की वैल्यू आजाएगी, समझ में आई बात या नहीं आई? इसका ये फाइदा होता है, अगर हम ऐसे कंसिडर करते हैं, अगर बेटे हमारे पास 5 तरम्स हैं, तो एक एक टम और बढ़ा दीजे, मतलब आप इससे पहले एक और टम ले लिजे और इससे बाद में एक और टम ले लिजे, वेरी गुड, वेरी गुड, अब आप समझ गए मेरा कॉंसेट, बिलकुल शाबश, अब आप इसका मतलब कॉंसेट समझ गए, अगर आपको 7 चाहिए, तो एक एक टम और बढ़ा दीजे, तो अगर नंबर ओफ टम्स ओड है, तो हमें ऐसे कंसीडर करना है, और बेटे, अगर नंबर ओफ टम्स एवन है, सब बच्चे धियान से देख लीजे, जो हमारा कोश्चन है, सम ओफ 4 टम्स, ठीक है, सम ओफ 6 टम्स, सम ओफ 8 टम्स, अगर हमें ये एपी दिया बढ़ा, तो दियान से देखो, सब बच्चे हमें करना क्या है, हम अपनी टम्स लेंगे A-D, और हम अपनी टम्स लेंगे A-D, मुझे बस इतना बताओ पहले तो, इन दोनों टम्स में कितना डिफरेंस है, अगर एक टम मेरा A-D है और एक टम मेरा A-D है, तो इन में D का कितना डिफरेंस है, 2-D का डिफरेंस है, अगर पिटी A-D में से A-D करो कि जो D-D आएगा, तो ध्यान बस यही रखना है कि 2D का gap लेना है, तो इसका मतलब next वाली term जो लेनी है, वो A plus 3D लेनी है, और इससे previous एक जो term लेनी है, वो A minus 3D लेनी है, यहाँ ध्यान रखना A हमारा first term नहीं है, और D हमारा common difference नहीं है, बस terms लिये हैं हमने, तो अगर मैं वैसे कहूं कि first term क्या है कि सर्फ first term यह है, second term क्या है, second term यह है, third term क्या है, third term यह है, fourth term क्या है, fourth term क्या है, fourth term यह है, और difference 2D का है, बट अमारा इससे question बहुत easily solve हो जाएगा, अभी हम दिखाएगे भी आपको करके, तो यह हमारे पास आ गया, अगर अब आपको six term लेने, तो six term कैसे लोगे, बताऊगा कोई? A plus D, A minus D, A minus 5D Yes, शाबाश A minus 5D आ जाएगा और इधर एक और आ जाएगा A plus 5D सब को समझ में आ गया? Yes, sir अब ज़रा वापस आओ question पे हमसे क्या कह रहा था, बिटे? हमसे कह रहा था 4 terms का sum A1 plus A2 plus A3 plus A4 R कितना sum था वही? 32 32 और हमने क्या सपोस करा Let terms are 4 terms are in AP A minus 2D A minus D A plus D A plus 2D given first part their sum is equals to 32 2D say 2D cancel B say D cancel Yes or no? Yes sir So 4A is equals 2 32 So what is A? 8 That's it Please जरा सब बच्चे द्यान से देगो कितना easy हो जाता है अगर यह property पता है Last term और first term A minus 2D No, yes A minus 2D And A plus 2D A minus 3D होगा ना यह? गलत लिया हम क्या होगा यह? A minus 3D Cancel तो होना ही था तो इसलिए तो cancel तो हो गया फरक नहीं पड़ा लेकिन product में आ जाए तो यह होगा बेते A minus 3D First and last term का product And middle terms का product A minus D and A into A plus D Is equals to कितना दिया होगा? 7 by 15? हाँ बई 7 by 15 दिया होगा ना? Yes sir जरा ध्यान से देखो A की value रख सकते हो आप सब बच्चे पहली बात तो यह हो जाएगा A square minus 9D square And A square minus D square Yes or no? A plus B, A minus B, A square minus B square होगा है? Yes A की value कितनी है? Yes sir A की value कितनी है? 8, रखो 8 का square 64 minus 9D square into 15 And 7, 64 minus D square Multiply करो क्या करोगे? 15 into 64 क्या होगा भई? 60 96 और 59 जा कितना होता है भई? 960 Yes और 7 into 64 क्या होगा? 7 into 4, 4, 8 ठीक है जी? जरा 960 minus 4, 4, 8 करो 10, 8, 2 5 और बिटा कितना रहे है? 5, 4, 1 और 9, 4, 5 और 135 जाए प्लस करो 135 minus 7 128 हाँ भी? 120 128 से शायद यह 4 ताम कैंसल हो रहा होगा? Yes 128, 256, 5, 12 तो D square is equals to 4 तो D is equals to plus minus 2 तो पिटे इस तरह से आएंगे हमारे टर्म देखो, easy है या नहीं है? जो हम last time कर रहे थे वो तो बहुत typical equations बन रही थी और जब आप ऐसे करोगे तो easiest बनेगा आगे है समझ में? Yes, सर्थ तो जब भी हमारे पास number of terms odd होंगे या number of terms even होंगे तो हम इस तरह से अपने उसको consider करेंगे बट अभी answer नहीं आया ध्यान रखना हमारे पास अब ध्यान से सुन लीजे हुआ क्या है A की value आई है 8 और D की value आई है plus या minus 2 तो अगर आप अगर आप A को 8 ले रहे हो और D को plus ले रहे हो तो हमारे terms क्या आएंगे ध्यान से देख लीजे 4 terms तो आपके पास आएगा A minus 3D 3 2 जा कितना होता है 6 8 minus 6 क्या होगा 10 A minus 3D पहला term क्या है 8 बिटे नहीं हमने जो suppose किया था A minus 3D हमने तो ऐसे suppose किया है ना बिटे तो 3 2 जा 6 तो 8 minus 6 2 और 8 minus 2 6 और 8 plus 2 10 और A plus 8 plus 6 14 तो हमारे terms क्या होंगे 2 6 10 14 समझ में आगया लेकिन आप खुद सोचो अगर आप A को 8 ले रहे हो और D को minus 2 ले रहे हो तो फिर A minus 3D तो ये 8 minus minus plus हो जाएगा तो सिर्फ reverse order होगा और कुछ नहीं होनेगा 14, 10, 6, 2 तो numbers तो ये ही है सिर्फ reverse order है 2 6 10 14 लिखो या 14 10 6 2 लिखो ये हमारे answer है सब बच्चे बताओ समझ में आयागा थोड़ा बहुत येस साथ चलो सर एक question और देखो जरा दुनिया जहां से question ढूण के ला रहे हो और book नहीं पड़ी जारी के NCRT में क्या दिया हो है ये आपकी NCRT का optional का first question है कम से कम 2 या 3 मरतबा board exam में आया है लेकिन आपको तो पढ़ना ही नहीं है book में क्या लिखा वा है आप से कह रहा है which term of AP is its first negative term